नमस्कार, आप देख रहे हैं Asia News India, मैं हूं कीर्ति सिंह और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है समाजवादी पार्टी के प्रदेश महासचिव अली रजा जैदी जी, जिनसे आज हम बात करेंगे कि किस प्रकार से झारखंड में जो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार के दो वर्ष पूरे होने वाले हैं, इस पर इनकी क्या प्रतिक्रिया है और ऐसे ही कुछ सवाल हैं इनसे। चलिए देखते हैं क्या कुछ कहना है इनका। आ, सबसे पहले तो आप ये बताइए कि आप समाजवादी पार्टी से हैं और अब तक झारखंड में समाजवादी पार्टी के द्वारा क्या कुछ किया गया है झारखंड के लोगों के हित के लिए?
समाजवादी पार्टी में मैं उस वक्त से हूँ जब झारखंड बिहार में हुआ करता था। इवन जब पप्पू यादव प्रदेश के अध्यक्ष हुआ करते थे, पूर्व सांसद, अभी जो जन अधिकार पार्टी शायद बनाए हैं, जिसको अभी राजीव प्रताप रूडी जो मंत्री हैं, उनका जो एंबुलेंस उनके कैंपस में पकड़ा, उसके बाद इनको अरेस्ट किया गया, तो उनके साथ हम जुड़े हैं। और मैं ranchi यूनिवर्सिटी का अध्यक्ष भी रहा, ranchi विश्वविद्यालय का। तो उस वक्त से लेके आज तक समाजवादी पार्टी बहुत सारा काम किया है, बहुत बेरोजगारी को भी दूर किया है, महिलाओं का उत्थान के लिए काम किया है। हमारा खुद एक एनजीओ है जिसका नाम शांति आदिवासी कला केंद्र है, स्पेशल महिला का, जो government of India food department है उसका टेन डेज़ का पायलट प्रोग्राम होता है, जिसमें हम लोग जेम, जेली, अचार, मुरब्बा, सिरका का ट्रेनिंग देते हैं महिलाओं को। और उसके बाद हम लोग जो उद्योग विभाग है उससे हम लोग उनको दो लाख से लेके पच्चीस लाख तक का लोन देते हैं, दस महिलाओं का ग्रुप बना के। वो काम ऑलरेडी कर रही है, लेकिन हर जगह मैं समाजवादी नहीं शो करता हूँ, कहीं पर मैं इंसानियत के नाते भी काम करता हूँ।
लेकिन जैदी जी, ये क्या वजह है कि झारखंड में अगर बिहार के मुकाबले देखा जाए तो समाजवादी पार्टी जो है उसका अस्तित्व कहीं ना कहीं ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है, इसके पीछे का क्या वजह है?
आपने जो कहा वो सच कहा, क्योंकि मीडिया में हम लोगों की बात को नहीं रखी जाती, हम लोगों का न्यूज़ को नहीं छापा जाता है। जो पैसा देता है, जिनका पकड़ है, जिनका पावर है, जिनका सरकार है, उनका लोग सुनते हैं और उन्हीं का हेडिंग होता है। आज मोदी जी इतना जो पॉपुलर हुए हैं और सिर्फ पब्लिसिटी, मीडिया, मीडिया के चलते वो हाईलाइट हुए। तो मीडिया सबसे बड़ा ताकत है। तो मैं मीडिया से यही कहना चाहता हूँ, और मेरे जितने तमाम जो मेरे बंधु हैं, मीडिया बंधु, वो प्लीज़ जो सही है सही लिखे, गलत को गलत लिखे। हमको कानून से ज़्यादा भरोसा मीडिया बंधु पर है।
जी। आ, कल झारखंड में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार को दो वर्ष पूरे होने वाले हैं, आपको क्या लगता है कि जो वादा उन्होंने किया था किस तरह से अपने वादे पर उतर पाए हैं मुख्यमंत्री?
बात ऐसा है कि अगर हेमंत सरकार ने जो वादा किया था, अगर डायरेक्ट झारखंड मुक्ति मोर्चा की सरकार अगर बनती तो वो जो भी वादा किए पूरा करते, लेकिन यहाँ गठबंधन की सरकार है जिसमें कांग्रेस का दबाव है जेएमएम का, और जेएमएम के ऊपर बीजेपी का दबाव है सेंट्रल से। समझ गए? ये हकीकत है। ये आप मुख्यमंत्री से भी पूछ सकती हैं कि वो मुख्यमंत्री होके ही खुद अपना डिसीजन नहीं ले सकते, उनको सबको खुश करना पड़ता है। अगर वो विधायक भड़क गया तो वो विधायक को मैनेज करो। बीच में आप सुनी होंगे कि बहुत सारे विधायक बसंत सोरेन के साथ जाके अलग सरकार बना रहे हैं, हेमंत हट रहे हैं, बसंत का नाम भी आया कि ये मुख्यमंत्री होगा, लेकिन बसंत सोरेन ने अपना स्टेटमेंट दिया ऐसा कोई बात नहीं। तो र्यूमर तो बहुत उड़ता है, लेकिन हकीकत पे कोई नहीं जाता। बस जो पेपर लोग देखते हैं बस वही समझते हैं, प्रैक्टिकल पब्लिक को कुछ नहीं पता अंदरूनी। आज जहाँ तक गठबंधन में भी रहते हुए हेमंत माननीय मुख्यमंत्री हमारे जो वादा किए वो वादा पूरा तो नहीं हुआ, लेकिन उसकी शुरुआत वो कर चुके हैं।
आ, मेरा आखिरी सवाल आपसे ये रहेगा कि जिस तरह से झारखंड में पिछले कुछ दिनों से मॉब लिंचिंग होता आ रहा था, न केवल मुसलमानों के साथ, हिंदू के साथ, हर किसी, हर समाज। मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि जिस तरह से झारखंड राज्य में हर समाज के लोगों के साथ मॉबलिंचिंग हो रहा था और अभी उसे लेकर कड़ी सज़ा के लिए विधेयक पास कर दी गई है झारखंड सरकार के द्वारा, इस पर आप क्या कहेंगे?
मैं स्वागत करता हूँ इसका। मॉबलिंचिंग है जो कभी काफ़ी हाईलाइट हुआ है, वो तबरेज का, जिसकी विधवा बार बार सीएम से मिली, ओवैसी साहब आए थे, ओवैसी साहब के पहले लोग गए, फिर जितनी पार्टी है सब अपना रोटी सेकने गए, लेकिन उनको हक कहाँ मिला अभी तक? मुख्यमंत्री से मिल चुकी, लेकिन वो औरत को क्या मिला उसका? आप तो कानून बना दिए, मरने वाला तो मर गया, हाँ अब कोई नहीं मरेगा जो आप कानून बनाएं, लेकिन जिसके साथ ऐसा घटना घट चुका उसके लिए हेमंत सरकार क्या कर रही है वो खुद बताएगी।
तो मतलब आपका ये कहना है कि इसमें, इस विधेयक को पास करने में सरकार ने काफ़ी देर कर दी है।
नहीं, देर नहीं की, बहुत अच्छा काम किया, देर नहीं की, वक्त लगता है, कोई भी चीज़ अचानक ऐसा नहीं है कि जादू का लकड़ी हम घुमाएं और वो हो जाए, हर चीज़ का एक प्रोसेस है, प्रोसेस से हुआ। पहले इनके विधानसभा में इसको लाया गया बिल को, फिर सब लोग उसमें सहमत हुए, उसके बाद बिल पास हुआ।
तो मैं समर्थन करता हूँ, ये बहुत अच्छी बात है। और हेमंत साहब से उम्मीद करता हूँ कि वो किसी के दबाव में आके अपना काम जो वो चाहते हैं, जो वो ठानते हैं, जो वो वादा किए हैं, वो वादा को बिना किसी से डरे, बिना किसी के कोई पार्टी इनको अगर छोड़ भी दे तो उनको डरना नहीं है, उनको डटे रहना है। जो सीएम का पावर है वो सीएम का पावर वो दिखाए। जिस तरह मनमोहन सिंह न जानते थे नोट वो भी बदल सकते थे, लेकिन जब हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी आए तो डायरेक्ट नोट ही को बदल दिए और ब्लैक मनी को वाइट मनी, वाइट मनी को ब्लैक मनी, गरीब को अमीर, अमीर को गरीब बना दिए। पंद्रह लाख का वादा किए थे, काला धन लाएंगे, ये होंगे, बस आप इंतज़ार कीजिए। क्या हुआ? 2017 में नोट बदली हुआ और उसके बाद जीएसटी लागू हुआ, जिससे आपका बिजनेस।
तो देखा आपने, ये थे हमारे साथ समाजवादी पार्टी के प्रदेश प्रमुख महासचिव अली रज़ा जैदी जी, जिन्होंने हमारे कुछ सवाल के जवाब दिए और इन्होंने अपनी प्रतिक्रिया भी जताई कि किस तरह से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की जो दो साल पूरे होने वाले हैं उस पर आ, क्या कुछ इनकी राय थी, इन्होंने बताया। और साथ ही साथ मॉबलिंचिंग से भी आ, जुड़ी बातों पर इन्होंने हमारे साथ चर्चा की। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे Asia News India ranchi.